हेलो एंड welcome everyone. आज हम पर्टिकुलर integral निकालने के लिए केस टू देखेंगे। केस वन में हमारा क्या था, जब क्यू की वैल्यू क्या हो, ई की पावर ए एक्स हो, और यहाँ पे हम मानते हैं क्यू की वैल्यू हमारी क्या है, sine A x plus B और cos A x plus B. Okay, then इसके लिए हमने वर्किंग रूल सारे लिख दिए हैं, आपको समझा देते हैं क्या क्या करना होगा। तो वर्किंग रूल में सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अगर डी स्क्वायर है उसको माइनस ए स्क्वायर से रिप्लेस करेंगे, डी की पावर फोर है उसको ए की पावर फोर से रिप्लेस करेंगे, डी की पावर सिक्स है तो उसको माइनस ए की पावर सिक्स से करेंगे एंड सो ऑन। ओके, अब जब हम इसको चेंज कर देंगे तो उसके बाद हम देखेंगे कि तो क्या क्या आ रहा है, हमारे डिनोमिनेटर को अपने चेक करना होगा क्या चीज़ें आ रही हैं। अगर डिनोमिनेटर हमारा कांस्टेंट आ रहा है तो ये हमारा फाइनल स्टेप होगा, इसी में हमारा आंसर आ जाएगा। और अगर denominator reduce to D only, we are then only to integrate the function. जैसे कि अगर आपके डिनोमिनेटर में वन बाई डी आ रहा है और ये फंक्शन क्यू हो गया, तो इसका मतलब क्या होता है, इसको अपने मतलब हमने आपको बताया था, इसका मतलब होता है integrate of Q D x. तो बस हमको आपको ये इंटीग्रेट करना रहेगा। ओके, एंड now अगर आपके डिनोमिनेटर में आ रहा है अल्फा डी प्लस बीटा, ओके, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अल्फा डी माइनस बीटा, यानी कि इसके कॉन्जुगेट से ऊपर डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करना होगा, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड। ओके, जब आप ऐसा कर देंगे फिर आप देखेंगे कि ये जो हमारा बन रहा है क्या हो जाएगा, alpha square minus D beta square. यहाँ पे डी स्क्वायर की वैल्यू फिर से क्या करेंगे, माइनस ए स्क्वायर पुटअप कर देंगे। ओके, जब इसको पुटअप करेंगे तो ये वैल्यू तो हो ही जाएगी हमारी, कुछ फाइनाइट वैल्यू निकल आएगी और ये अल्फा माइनस डी बीटा बचेगा, तो इसको हम लोग इस पर ऑपरेट कर देंगे। ओके, यही लिखा हुआ है, देखिए, now we operate sine A x plus B by alpha D plus beta, और इसके बाद हमारा पर्टिकुलर integral निकल आएगा। ये बहुत ही आसान मेथड है, आपको मैंने जल्दी से बता दिया। सबसे पहले आपको क्या करना है, डी स्क्वायर को माइनस ए स्क्वायर से डी की पावर फोर को ए की पावर फोर से डी की पावर सिक्स को माइनस ए की पावर सिक्स से। ओके, उसके बाद आपको डिनोमिनेटर चेक करने हैं, अगर कांस्टेंट आया तो हमारा आंसर वही होगा, और अगर ओनली डी आ रहा है तो हमको बस इंटीग्रेट करना है, और अगर अल्फा डी प्लस बीटा के फॉर्म में आ रहा है तो हमको उसके कॉन्जुगेट से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करके सॉल्व करना पड़ेगा। ओके, अगर आपको थोड़ा स्पीड तेज़ लग रही हो तो आप प्लीज़ हमें बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। एंड now हम बात करते हैं केस ऑफ फेलियर की। यहाँ पे जैसे पिछली क्लास में हमने देखा था कि अगर एक एफ ऑफ ए ज़ीरो आ रहा है तो केस ऑफ फेलियर होता था, वैसे यहाँ पे भी केस ऑफ फेलियर्स होगा। तो यहाँ पे अगर एफ माइनस ए स्क्वायर रखने पे ज़ीरो आ रहा है तो यहाँ पे वही फिर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे वाले को डिफ्रेंशिएट कर देंगे। ओके, सारी चीज़ें ये सेम टू सेम चलेंगी। सिर्फ आपको अगर देखना है, अगर नीचे डिनोमिनेटर हमारा ज़ीरो आ रहा है तो आपको ऊपर एक्स से मल्टी डिनोमिनेटर में न्यूमरेटर में एक्स से मल्टीप्लाई करना है और डिनोमिनेटर को डिफ्रेंशिएट कर देना है। ओके, Now move on the questions. जैसे हमारा क्वेश्चन है find the P I of D की D square plus four y equal to sine three x plus cos two x. यहाँ पे हम पी आई निकालने के लिए क्या करते हैं, वन अपॉन एफ टी ये हमने लिखा ना, डी क्यूब प्लस वन ये वाला फंक्शन लिख सकते हैं, और sine two x plus one ये हमने लिखा। फिर हमने क्या कहा था, डी क्यूब है ना, तो डी क्यूब को हम लोग लिख सकते हैं डी इंटू डी स्क्वायर। तो डी स्क्वायर की जगह पे क्या लिखना था आपको, D into minus A square, और ए की वैल्यू क्या निकलेगी, ये एक्स का कोफिशिएंट, तो डी इंटू माइनस टू का स्क्वायर। ओके, यहाँ पे स्क्वायर आएगा, सॉरी। ओके, ये होगा डी माइनस टू का स्क्वायर प्लस वन और ये sine two x plus one. अब जब इसको सॉल्व करेंगे क्या आ रहा है, one minus four D sine two x plus one. Okay, अब यहाँ आप देखिए आपका ये ठीक नंबर थ्री वाला किस आ रहा है, अगर अल्फ़ा प्लस बीटा के फॉर्म में है ना, ये अल्फ़ा डी प्लस बीटा, तो हम इसको क्या करते हैं, इसके कॉन्जुगेट से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में ऑपरेट करते हैं। तो यहाँ पे वन माइनस फोर डी है, इसका कॉन्जुगेट क्या होगा, वन प्लस फोर डी, तो वन प्लस फोर डी और वन प्लस फोर डी से डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में इंटू कर दिया। इसके बाद हमारा ये one plus A plus B A minus B क्या होता है, A square minus B square, तो ये one minus four square D square, और हम इसको इस पर ऑपरेट कर देंगे। ये क्या हो जाएगा, डी स्क्वायर की वैल्यू क्या लिखनी है आपको, माइनस फोर, जैसे कि डी स्क्वायर की आप क्या लिखेंगे, minus A square, A square मतलब टू स्क्वायर मतलब कि माइनस फोर। ओके, ये हो जाएगा हमारा। इसके बाद आ जाएगा, अभी इसको आपको ब्रैकेट ओपन करना है, वन से sine two x plus one में मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आ जाएगा, और फोर ये बाहर, और डी आपको ऑपरेट करना है sine two x plus one पे, ये क्या आ जाएगा वन बाई सिक्सटी फाइव, ये sine two sine two x plus one as it is लिखा रहेगा, फिर ये फोर। अब इसका ये डी का मतलब क्या होता है, आपको इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो sine two x plus one का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, cos two x plus one into two, और जब ये फोर टू ज़ा एट, देन ये क्या हो जाएगा हमारा final answer one by sixty five into sine two x plus one plus eight cos two x plus one. Okay, now it's okay for today. Thank you everyone, and please like, subscribe and share our YouTube channel. Thank you. And comment में कर करके बता दीजिएगा आपको कैसी लगी वीडियोस, और कुछ आइडियाज़ जो आपको एडवाइस आप देना चाहे वो भी आप दे सकते हैं। Thank you.